Hello everyone, welcome to today's video. आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं bitcoin के चार्ट के बारे में। Bitcoin is at a very important resistance area. Resistance area को ब्रेक करना बहुत ज़रूरी है अगर bitcoin को अपनी रैली ऊपर की साइड कंटिन्यू करनी है। हमने देखा कि Ethereum merge is coming very very soon. केवल दो दिन बचे हैं इथीरियम मर्ज को। इथीरियम मर्ज के बाद एक अच्छा डंप एक्सपेक्टेड है, क्योंकि अगर हम हिस्ट्री को देखें तो जब भी एक अच्छा मेन नेट लॉन्च होता है या फिर कोई भी बड़ी चीज़ होती है, बड़ी न्यूज़ आती है किसी भी cryptocurrency के साथ, तो उसके बाद यहाँ पे डंप हमें देखने को यूजुअली मिलता है। तो let's look at the chart, कहाँ से डंप्स आ सकते हैं, क्या हमें यहाँ पे बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए। We will try to answer these question. चलो चलते हैं चार्ट की साइड एंड देखते हैं मार्केट में क्या चल रहा है। तो यह है bitcoin का चार्ट जो कि यहाँ से रफली पंप किया है। This was the support area for Bitcoin eighteen thousand six hundred dollar से लेके नाइनटीन थाउजेंड डॉलर्स के बीच में। तो this is looking like a like button, तो लाइक दबाना ना भूलें। एंड लेट्स सी कि रेजिस्टेंस एरिया क्या चल रहा है। तो रेजिस्टेंस जोन जैसे कल भी हमने डिस्कस किया था ट्वेंटी वन सेवन फिफ्टी से ट्वेंटी वन एट फिफ्टी है। एंड आप देख सकते हो कि यहाँ पे Bitcoin is losing some of its momentum. Bitcoin का मोमेंटम थोड़ा सा लूज होता हुआ हमें दिख रहा है। And now we will have to see कि हमारी डेली क्लोजिंग कहाँ होती है, जो कि साढ़े पाँच बजे होती है सुबह सुबह। अगर डेली क्लोजिंग इसके ऊपर होती है तो there is a good chance कि हमें एक शॉर्ट टर्म पंप देखने को मिल सकता है। बट यहाँ पे अगर हम गेस करना चाहें कि क्या डेली क्लोजिंग इसके ऊपर होगी या नहीं, उसके लिए हमें फोर आवर का चार्ट कंसिडर करना पड़ेगा जो कि हमने खोल रखा है। एंड हम देखेंगे आरएसआई की साइड, ऑल्दो एक सिंगुलर इंडिकेटर कभी भी हमें एग्जैक्ट रिजल्ट्स नहीं देता है, बट यहाँ पे लेट्स सी क्या चल रहा है। तो अगर हम आरएसआई को देखें तो आरएसआई में एक sort of double top pattern हमें देखने को मिल रहा है। This is the double top pattern in RSI. And double top pattern जब आरएसआई में मिलता है तो क्या होता है, डबल टॉप पैटर्न किसी भी चार्ट में सिग्नल करता है एक रिवर्सल का, एंड उसके बाद आरएसआई में यहाँ एक्सपेक्टेड है कि एक पुल बैक हमें देखने को मिलेगा। तो इस डबल टॉप पैटर्न और इस येलो लाइन को आप कंसिडर करते हुए चलो, हम देखते हैं कि प्रीवियसली इस डबल टॉप पैटर्न और इस येलो लाइन का क्या असर रहा है बीटीसी के चार्ट में। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास ये वाला है, डबल टॉप पैटर्न हमें यहाँ भी देखने को मिला है एग्जैक्टली इसकी तरह। एंड इस जगह पे अगर आप देखोगे तो bitcoin ने एक सिमिलर तरीके का रन दिखाया था, यहाँ से ये जंप किया, उसके बाद रेजिस्टेंस पे आके इसने एक डबल टॉप पैटर्न और आरएसआई दिया एंड यहाँ से मार्केट टुक अ पुल बैक। ठीक है, तो this is one example. Second example की साइड अगर हम जाते हैं तो अनदर डबल टॉप हमें यहाँ पे दिख रहा है, ऑल्दो बहुत ही स्मॉल लेवल पे ये है, लेकिन इस जगह पे भी हमें सेम चीज़ देखने को मिली कि हमने नीचे से एक अच्छा अपसाइड लिया, फिर एक डबल टॉप पैटर्न और आरएसआई हमें देखने को मिला, then we took a pull back here. ठीक है, तो आरएसआई हमें यही कह रहा है कि हम यहाँ पे एक पुल बैक एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं bitcoin से, एंड एग्जॉस्टिव मूव्स भी इसी साइड सिग्नल कर रहे हैं। तो ये पुल बैक कुछ इस तरीके से होना चाहिए and we should be going down to twenty thousand six hundred से ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स की रेंज पे। तो इसके लिए रेडी रहना, अगर आप कोई भी हाई लेवरेज चीज़ों पे, हाई लेवरेज लॉन्ग्स पे हो तो यहाँ पे थोड़ा सा आप बच के रह सकते हो। Next let's talk about Ethereum. Ethereum क्या कर रहा है, तो Ethereum is still struggling with its eighteen hundred dollars resistance. Eighteen hundred से सेवनटीन हंड्रेड डॉलर्स के बीच का रेजिस्टेंस जोन है जहाँ पे अभी भी इथीरियम ने क्लोज ऑफ नहीं करा हुआ है। एंड यहाँ पे भी हमें देखने को मिल रहा है सेम टाइप का पैटर्न। तो इंडिकेटर्स के हिसाब से यहाँ पे हमें एक पुल बैक देखने को मिलना चाहिए मार्केट में। ठीक है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। Next let's talk about S P X, जो कि मंडे की ओपनिंग पे डिपेंड करेगा कि किस तरीके का मूव हमें मार्केट में देखने को मिलता है।
तो एस पी एक्स ने अपने मूविंग एवरेजेस को तो यहाँ पार कर लिया even on daily time frame, but ये एक रेजिस्टेंस पे है। This resistance is very important, that's why मैं कोई भी मेजर ट्रेड्स लेने से पहले और closing my existing trades Monday की मार्केट ओपनिंग का वेट करना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छा चांस है कि एक पुल बैक हमें मार्केट में देखने को मिल सकता है। मर्ज की बात करें तो 2 days 14 hours are remaining to merge. And one more thing we are going to look at now is a weekly chart of bitcoin. तो वीकली चार्ट ऑफ bitcoin हमें क्या बोल रहा है? We are below the 200 weekly moving average, जो कि यूजुअली एक रिवर्सल पॉइंट की तरह काम करता है, एंड हम 300 वीकली मूविंग एवरेज को अभी टच करके नहीं आए हैं। द सपोर्ट इज हेयर 18,500 से 19,200 dollars and the main resistance we are facing is 24,500 से 25,200, जो कि हमें इस रेंज मूवमेंट पे मूव्स दिखा रहा है। तो हो सकता है कि हम वीकली में ऊपर जा सकते हैं 24,500 से 25,200 को टच करने के लिए। एंड एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा जो कि हमारे एक यूज़र ने शेयर किया है, सुजय ने। तो सुजय ने हमें यहाँ पे शेयर किया था ये चार्ट जो कि बीटीसी के 2018-2019 वीकली को कंपेयर करता है 2022 के वीकली से, एंड यहाँ पे एक डबल बॉटम इन वीकली देखा गया था जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। This is that double bottom he is talking about and this double bottom can be a reversal point. हो सकता है ये एक रिवर्सल पॉइंट। एंड यहाँ पे हम कंपेयर करें तो इंडिकेटर्स भी ऑलमोस्ट सेम तरीके का मूव कर रहे हैं। एक बड़ा डंप आया, उसके बाद एक डबल बॉटम फॉर्म हुआ and then market starts moving up. तो क्या ये पॉसिबल होगा या नहीं होगा, आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। Also you can also share your own observations. Next बात करते हैं हम डोमिनेंस की। तो डोमिनेंस पे हमारी कड़ी नजर रही है एंड इथेरियम मर्ज के आसपास हम डोमिनेंस को रिकवर करने का एक्सपेक्टेशन लेके चल रहे थे, क्योंकि ऑल्ट कॉइन्स को इस टाइम पंप कराया जा रहा है ईथ मर्ज की न्यूज़ पे। एंड जैसे ही ईथ मर्ज कंप्लीट होगा dominance should start going up again and हम 45-46% डोमिनेंस के आसपास तक पहुंच सकते हैं। That is going to affect altcoins a lot. Altcoins में ब्लीडिंग होने की संभावनाएं यहाँ पे इंक्रीज हो जाएंगी। तो it's better to stay in BTC in my opinion. I am investing more in BTC right now. मैंने अपने altcoin एस आई पीज या इथेरियम के एस आई पीज को अभी रोक दिया है बिकॉज बीटीसी पे ज़्यादा अच्छा अपसाइड मिलने की हमें उम्मीद है। And finally let's talk about D X Y. D X Y क्या कर रहा है? D X Y is at a support, moving average का सपोर्ट है एंड प्राइस की साइड से भी हमें एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है। गुड चांस कि डी एक्स वाई इस सपोर्ट को होल्ड करता है एंड बीटीसी थोड़ा सा पुल बैक लेता है before it continues to go up and उसी के अराउंड हम अपने सारे के सारे ट्रेड्स अब फॉर्म करेंगे। So that was a very very quick update for you guys. कैसी लगी आपको आज की अपडेट हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Also make sure to like the video and subscribe to the channel. अगर आप technical analysis सीखना चाहते हो तो link of the course is in the description. Thank you for watching. I will see you in the next one.
Yeah, uh, yeah, no. बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में होके सील जैसे गिलटीन रगो मैं बैरा निकोटीन नशीला पदार्थ जैसे।